तो भाई आज है अपने विन चैलेंज का पैंतीसवां दिन मतलब मतलब कि लगातार पिछले चौंतीस दिन से, लगातार पिछले चौंतीस दिन से रोजाना अपना फैंटेसी रिपोर्ट कार्ड आपको शेयर कर रहा हूं। आपको अपनी इन्वेस्टमेंट के बारे में बता रहा हूं, अपनी विनिंग के बारे में बता रहा हूं, अपना प्रॉफिट लॉस आपको शेयर कर रहा हूं। अगर आप भी फैंटेसी के फील्ड में अच्छा परफॉर्म करना चाहते हैं, मतलब आपने फैंटेसी के विन परसेंटेज को इंक्रीज करना चाहते हैं, अपनी फैंटेसी नॉलेज को एनहेंस करना चाहते हैं, लेकिन आपने अभी तक मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, तो भाई वेट किस बात का कर रहे हो? सबसे पहले सारे काम छोड़ के चैनल को सब्सक्राइब करो और सबसे अच्छी बात चैनल को बिल्कुल फ्री में सब्सक्राइब कर सकते हो। तो आज इस वीडियो में आपसे बात करूंगा, ये जो इंग्लैंड और ऑस्ट्रेलिया के बीच पांच वनडे मुकाबलों की श्रृंखला में तीसरा मैच है, इसके बारे में कि भाई तीसरे मैच में कौन से प्लेयर परफॉर्म कर सकते हैं, क्यों कर सकते हैं। जैसे क्या भाई तीसरे मैच में स्टीवन स्मिथ परफॉर्म करेगा, क्या भाई तीसरे मैच में Will Jacks perform करेगा, क्या भाई तीसरे मैच में लबुशेन परफॉर्म करेगा। तो इसी तरह हर एक प्लेयर के बारे में डिटेल आज इस वीडियो में आपसे बात करने वाला हूं। तो अगर आप इसी तीसरे मैच में फैंटेसी के फील्ड में अच्छा परफॉर्म करना चाहते हो, शांति से बैठ के वीडियो पूरा देख लेना, ध्यान से उड़ा के मत देखना। तो भाई ये मैच भारतीय समय अनुसार पांच बजे स्टार्ट होगा, आपने अलार्म सेट करना है साढ़े चार का। खेला जाएगा आपका चेस्टर ली स्ट्रीट में, ठीक है। तो इस वेन्यू के बारे में भी जानेंगे भाई, ये दोनों ही टीमें जब इस वेन्यू पे एक दूसरे के आमने सामने होगी तो जो विकेट है कैसे बिहेव करेगा, हाई स्कोरिंग मैच होगा, लो स्कोरिंग होगा। तो सबसे पहले मैं आपको बता दूं, ऑस्ट्रेलिया और इंग्लैंड की टीम के बीच, जैसा मैंने अभी आपको बताया, वेन्यू कौन सा है, चेस्टर ली स्ट्रीट। इस वेन्यू पे जब पिछली बार एक वनडे मुकाबला हुआ तो कैसा परफॉर्म किया था दोनों ही टीम ने और दोनों टीमों की ओर से कौन से खिलाड़ी ने परफॉर्म किया था, ठीक है। तो भाई इन दोनों टीमों के बीच जब इस वेन्यू पे पिछला मैच हुआ, I think साल 2018 की बात है, ऑस्ट्रेलिया की टीम ने 50 ओवर में 310 का टारगेट दिया इंग्लैंड की टीम को। 50 ओवर में 310 का टारगेट दिया इंग्लैंड की टीम को। ऑस्ट्रेलिया की टीम की ओर से शॉन मार्श और एरन फिंच ने सेंचुरी मारी थी, फिंच ने ओपन किया था, मार्श नंबर तीन पे आया था, ठीक है। गेंदबाजी में इंग्लैंड से विली ने चार बल्लेबाज आउट किए थे, मार्क वुड ने दो बल्लेबाज आउट किए थे। और ध्यान ये रखना कि इस मैच में ऑस्ट्रेलिया की टीम के I think top तीन बल्लेबाज ने परफॉर्म किया था और उसके बाद एकदम से पतझड़ आ गया था, लगातार विकेट गिरे थे और विली ने सैंतालीस से पचास ओवर के बीच में मैक्सिमम विकेट निकाले थे, ठीक है। तो ये एक ऐसा वेन्यू है जहां पे अगर मौसम साफ है, धूप खिली है, तो इनिशियल फेज में बल्लेबाज अच्छा परफॉर्म करेंगे, नीचे के बल्लेबाज में भी हो सकता है परफॉर्म ना करें। अगर ओवरकास्ट कंडीशन है तो पिच से इनिशियल फेज में तेज गेंदबाजों को मूवमेंट मिल सकती है, जैसा आप जानते हो यूके में हमेशा होता ही ऐसा है, ठीक है। उस केस में ऊपर के बल्लेबाज नहीं चलेंगे तो नीचे के बल्लेबाज परफॉर्म कर सकते हैं। तो आपने ये ध्यान जरूर रखना है टॉस के वक्त कि क्या मौसम छाए है या बादल छाए हुए हैं या फिर धूप खिली है। हालांकि काफी हाई चांस है कि बादल पूरी तरह छाए रहेंगे और मैच में हल्की फुल्की बारिश भी खलल डाल सकती है।
तो मैं तो मान के चल रहा हूं कि इस विकेट के ऊपर इनिशियल फेज में तेज गेंदबाज को पिच से मदद मिलेगी, जैसा हुआ था दूसरे वनडे मैच में, ठीक है। इंग्लैंड की टीम ने चौवालीस ओवर में टारगेट चेस कर दिया था। पिच वैसे कोई खास मदद तेज गेंदबाजों को करती नहीं, लेकिन मौसम का कहा नहीं जा सकता, क्योंकि आप जानते हो यूके में पिच का बिहेवियर मौसम के साथ बदलता है। ओवरकास्ट कंडीशन तो बॉल इतना मूवमेंट करेगा कि भाई बल्लेबाजी करना लगभग इंपॉसिबल है। जैसे ही धूप आएगी तो बल्लेबाजी करना बहुत ही आसान हो जाता है। तो ये सब चीजें आपने ध्यान में रख के इस मैच में फैंटेसी टीम क्रिएट करनी है। जॉनी बेयरस्टो ने 79 और जेसन रॉय ने 101 किया था। गेंदबाजी में एस्टन एगार ने दो और नेथन लियोन ने एक बल्लेबाज का आउट किया था, ठीक है। अब हम बात कर लेते हैं दूसरे मैच की समरी की। दूसरे मैच में क्या कुछ हुआ था, तो भाई देखो ऑस्ट्रेलिया की टीम ने दो सत्तर रन मारे और ये मैच ऑस्ट्रेलिया की टीम जीत पाई थी एलेक्स कैरी के जबरदस्त बल्लेबाजी के चलते। अगर एलेक्स कैरी के चौहत्तर रन ना आते तो इस मैच में इंग्लैंड बड़े आराम से विन कर रही थी। अगर आपने ध्यान से मैच देखा हो तो आप मेरी बात समझ चुके हैं। तो एलेक्स कैरी ने इस मैच में जबरदस्त परफॉर्म किया था। पिच से इनिशियल फेज में तेज गेंदबाजों को मदद थी। मैथ्यू शॉर्ट के 29 और ट्रेविस हेड के सिर्फ 29 थे, ठीक है। दूसरी पारी में इंग्लैंड की बात करें तो इनिशियल फेज में पिच से तेज गेंदबाजों को मदद थी, कोई टिका ही नहीं। Will Jacks देख लो जीरो पे आउट हुआ था। तो जैमी स्मिथ ने नीचे 49 रन कंट्रीब्यूट किए, बेन डकेट 32, आदिल राशिद 27 और कार से 26। आदिल राशिद और कार से दोनों गेंदबाज है, ना कि बल्लेबाज है, और इनका नाम आ रहा है बैटिंग कॉलम में। तो आप यहाँ पे अंदाजा लगा सकते हैं कि इंग्लैंड की बल्लेबाजी कितनी कमजोर है। गेंदबाजी की बात करें, कार से विकेट मिल गया कार से को, क्योंकि ये भाई रन खा रहा था, बल्लेबाज सोचे सबसे वीक गेंदबाज से पिटाई करते हैं, पिटाई करते करते विकेट मिल गया, ठीक है। तो अगर आपकी नजर में कोई एक ऐसा गेंदबाज है जो आपको लगता है अगर इंग्लैंड पहले गेंदबाजी करे और आपको लग रहा है यार ये गेंदबाज 45 से 50 ओवर के बीच में जाके तीन ओवर गेंदबाजी कर सकता है, तो मेरे हिसाब से आपको इस तेज गेंदबाज को फैंटेसी टीम में जरूर लेना चाहिए। मैथ्यू पॉट ने अच्छी गेंदबाजी करी, वापस से एक बार फिर अच्छा कर सकता है। बेथेल बल्ले गेंद दोनों से, और ये जो वेन्यू है यहाँ पे तेज गेंदबाजों को पिच पे ज्यादा मदद है कंपेयर में स्पिन गेंदबाजों के। तो आदिल राशिद से पहले मैं कहूंगा आपको तेज गेंदबाज अपनी टीम में चूज करने चाहिए। अगर आपको लग रहा है नहीं यार इस मैच में कोई अच्छा तेज गेंदबाज नहीं है, तो ये आदिल राशिद के साथ आपने जाना है। फिर मिचेल स्टार्क की बेहतरीन गेंदबाजी, मैक्सवेल की बेहतरीन गेंदबाजी, हैडी ने भी अच्छी गेंदबाजी की थी, हेजलवुड ने भी दो बल्लेबाजों को इस मैच में निपटाया था। अगर आप पहले मैच की बात करते तो आपको ये ध्यान रखना है कि पहले मैच में लबुशेन को तीन विकेट मिले थे, वो इस वजह से मिले थे कि ऑस्ट्रेलिया की टीम के जो गेंदबाज थे वो इंजर्ड हो गए। जैसे बेन डेवरिस इंजर्ड हो गया, श्रीन एबट गेंदबाजी पूरी नहीं कर पाया, तो अब गेंदबाजी तो पचास ओवर इंग्लैंड की टीम के सामने ऑस्ट्रेलिया ने करनी थी, तो विकल्प कौन बचा, लबुशेन, ट्रेविस हेड। अब आप देखो दूसरे वनडे मैच में क्या इन लोगों को गेंदबाजी मिली, नहीं मिली। क्यों नहीं मिली? मिचेल स्टार्क था, हेजलवुड था, दो तेज गेंदबाज, एरोन हेडी जिन पे कप्तान का भरोसा डे बाय डे इंक्रीज हो रहा है, तीसरा गेंदबाज एडम सैम्पा चौथा हो गया। फिर टीम के पास मैक्सवेल भी आ गया। मैक्सवेल के आने से मैथ्यू शॉर्ट को आपने देखा होगा दूसरे मैच में गेंदबाजी कम मिली थी, ठीक है, जबकि मैथ्यू शॉर्ट को पहले मैच में गेंदबाजी करने का मौका ज्यादा मिला था। तो आपको ध्यान रखना चाहिए भाई कौन सा खिलाड़ी मैच में खेल रहा है, उसके खेलने से टीम के कॉम्बिनेशन पे क्या इंपैक्ट आएगा, उससे आपको एक आइडिया लग जाता है कि भाई कौन से खिलाड़ी को कितनी गेंदबाजी मिल सकती है, कौन से खिलाड़ी को किधर बल्लेबाजी मिल सकती है, ठीक है। मैक्सवेल जब तक खेलेगा मेरे को लगता है मैथ्यू शॉर्ट को गेंदबाजी में उतने मौके नहीं मिलेंगे जितने उनको पहले मैच में मिले थे, ठीक है, क्योंकि मैक्सवेल ज्यादा अच्छी गेंदबाजी करवा सकता है मैथ्यू शॉर्ट के कंपैरिजन में। अगर आप ऑस्ट्रेलिया की टीम की बात करेंगे, ट्रेविस हेड और मार्नस लबुशेन का बल्ला चला और इस मैच को ऑस्ट्रेलिया ने विन किया था। गेंदबाजी में कोई नहीं चला, बेथेल था, पोर्ट तो पहले मैच में भी अच्छी करके आया था, लियाम तो दोस्तों बहती गंगा में हाथ धो गया था, ठीक है। अब अगर आपने मेरे telegram channel को ज्वाइन नहीं किया, ज्वाइन जरूर करना है। telegram channel क्यों ज्वाइन करना है भाई? अगर फर्दर आगे चल के इस मैच को लेकर कोई भी फर्दर अपडेट मेरे पास होगी, सारी अपने telegram channel में शेयर करूंगा। डिटो वही सेम टीम टेलीग्राम में शेयर करूंगा जिस टीम के साथ मैं खेलने वाला हूं, तो इसलिए कह रहा हूं ज्वाइन नहीं किया ज्वाइन कर लो, फ्री में ज्वाइन कर सकते हो, पैसा थोड़ी आपका लग रहा है। तो अभी जाओ पहले जाके telegram channel को ज्वाइन कर लो, वापस आके ये वीडियो को पूरा देख लेना, ठीक है। लिंक वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगा। इंग्लैंड की प्लेइंग इलेवन की बात की जाए तो कहा यह जा रहा है कि जोफ्रा आर्चर पूरी तरह फिट है, इस मैच में कमबैक कर सकता है। जोफ्रा कमबैक करेगा तो दूसरे मैच में जोफ्रा की प्लेस पे आया था ओली स्टोन, तो ओली स्टोन बाहर जाए जोफ्रा अंदर आए, एक तो ये कॉम्बिनेशन है। दूसरा कि यार कार से जो है ये अच्छी परफॉर्म नहीं कर पाया, कार से अच्छी गेंदबाजी नहीं कर पाया, तो टीम चाहे तो बोलेगी ओली स्टोन भाई ठीक है अच्छा कर रहा है तो हम कार से को बाहर करके जोफ्रा को लाएं, लेकिन इंग्लैंड की टीम ये जानती है कि कार से बल्लेबाजी में अच्छा खासा कॉन्ट्रीब्यूट कर सकता है, तो अपनी बल्लेबाजी को वीक वो करना नहीं चाहिए। तो मेरे को लग रहा है ओली स्टोन को बाहर जाना पड़ सकता है। बाकी चॉइस मैंने आपको बता दी। बल्लेबाजी में मेरे हिसाब से कोई भी चेंज इंग्लैंड करेगा नहीं। ऑस्ट्रेलिया की टीम की बात करें तो एक ही चेंज हो सकता था, वो ये था जैसे इंग्लिश फिट हो तो एलेक्स कैरी को बाहर कर दें, लेकिन एलेक्स कैरी ने पिछले मैच में जो मौका मिला अपने मौके को अच्छी तरह बुनाया, ठीक है, जिस तरह की परफॉर्मेंस कर दी मेरे को लगता कि अब एलेक्स कैरी टीम से बाहर होगा। और गेंदबाजी की बात करें तो कैमरून ग्रीन के पास एक पार्ट टाइम विकल्प है, वो एक ऑलराउंडर है, लेकिन मैक्सवेल के टीम में अंदर आने से उसकी टीम में जगह बनती नहीं है। एरोन हैडी की बात करें तो इसने गेंदबाज में अच्छा खासा कंट्रीब्यूशन कर दिया है, तो कैमरून ग्रीन की टीम में जगह बन नहीं रही। अगर ग्रीन वापस आएगा तो हैडी को फिर मेरे को लगता है बाहर जाना पड़ेगा, अदरवाइज ये मैच में ऑस्ट्रेलिया टीम सेम इलेवन से खेल सकती है। कीपर बल्लेबाज की बात करें, सॉल्ट की चॉइस आपके पास है, लेकिन अगर पिच से तेज गेंदबाजों को मदद मिल रही है तो भाई सॉल्ट को फैंटेसी टीम में लेना एक खतरा से भरा फैसला हो सकता है। आप थोड़ा स्मार्ट बन सकते हैं, पिच से तेज गेंदबाजों को मदद है तो सॉल्ट को चाहे तो ड्रॉप कर सकते हैं, और सॉल्ट की परफॉर्मेंस करने के चांस ज्यादा है दूसरी पारी में कंपेयर से पहली पारी के। अगर इंग्लैंड पहले बल्लेबाजी करे तो बिल्कुल आप बेधड़क होकर इनको फैंटेसी टीम से ड्रॉप करने का रिस्क ले सकते हैं। चेस करे तो फिर भी अगर आपको सेफ खेलना है ले लेना, ठीक है, लेकिन पिच से तेज गेंदबाज को मदद मिल रही है तो सॉल्ट की परफॉर्मेंस करने के चांस मेरे को कम लग रहे हैं। बेन डकेट दोनों मैच में अच्छा परफॉर्म करके आया बल्लेबाज के तौर पे। मेरे हिसाब से आप ऑस्ट्रेलिया की बात करोगे वहां से ट्रेविस हेड का नाम उठाओगे और इंग्लैंड से बेन डकेट का। मेरे हिसाब से बेन डकेट आपकी फैंटेसी टीम में होना चाहिए, ऐसा ओपनर अच्छा परफॉर्म कर रहा है और बेन डकेट ना सिर्फ आपकी फैंटेसी टीम में होना चाहिए बल्कि आप लोग तो बेन डकेट को फैंटेसी टीम में कप्तान वाइस कप्तान तक ट्राई कर सकते हैं। जैसा इसने परफॉर्म भी रिसेंट हाल फिलहाल एक दो साल में किया है, मेरे हिसाब से उसके मुताबिक आप डकेट को फैंटेसी टीम में कप्तान वाइस कप्तान तक बना सकते हैं। बहुत कम ऐसे लोग होंगे जो बेन डकेट को फैंटेसी टीम में कप्तान वाइस कप्तान करके चलेंगे। डकेट के पहले पारी में परफॉर्मेंस करने के चांस ज्यादा है कंपेयर में चेस के। पहली पारी में बल्लेबाजी औसत बासठ की है, दूसरी पारी में सत्रह है। पिछले पांच मैच की मैं बात कर रहा हूं, दो सौ इक्कीस रन इसने मारे हैं। अगर बात की जाए Will Jacks की, तो पहले मैच में बासठ मारा, दूसरे में जीरो। अगर आपको ध्यान होगा, मैंने आपको एक बात कही थी, अगर भाई इंग्लैंड की टीम पहले बैटिंग करती है, ठीक है, तो तो आपको Will Jacks team में लेना है। इंग्लैंड टीम चेस करेगी तो जैक्स को टीम से बाहर कर सकते हो, क्योंकि मैंने ये देखा है इंग्लैंड के लिए खेलते हुए Will Jacks जो है टीम पहले बल्लेबाजी करी अच्छा परफॉर्म कर रहा है, चेस में उतना अच्छा परफॉर्म नहीं कर पाता जितना पहली पारी में करता है। और यही रीजन था कि दूसरे मैच में Will Jacks को मैंने फैंटेसी टीम में बाहर रखा था और बहुत सारे लोग Will Jacks को फैंटेसी टीम में लेके चले थे, क्योंकि उनको लगा कि जैक्स परफॉर्म करेगा। मेरा मानना यह था चेस में शायद उतना परफॉर्म नहीं कर पाएगा, तो मैंने फैंटेसी टीम में ड्रॉप किया। दूसरा यह भी था कि यार पिच से तेज गेंदबाज को इनिशियली मदद मिल रही है, तो अगर बल्लेबाजी आ भी गई तो रन मारना इतना आसान Will Jacks के लिए होगा नहीं चेस में, ठीक है। तो वापस एक बार फिर मैं यही सब चीज देखने वाला हूं। हैरी ब्रुक की बात करें, पहले मैच में उनतालीस, दूसरे में चार, और दूसरे मैच में तो भाई जिस तरह से मिचेल स्टार्क ने इनको लेग बिफोर विकेट आउट किया, जबरदस्त इन स्विंग यॉर्कर पे, कोई जवाब ब्रुक के पास था ही नहीं। और मेरे को लग रहा है ब्रुक नंबर चार पे आके ऐसा ही परफॉर्म करने वाला है, अच्छे स्टार्ट मिलेंगे, बड़ी पारी में कन्वर्ट करे ना करे कोई गारंटी नहीं है, ठीक है। फिलहाल अपनी स्मॉल लीग की टीम में बाहर रख रहा हूँ। जेमी स्मिथ विकेट कीपर बल्लेबाज है, सोल्ट टीम में नहीं तो जेमी स्मिथ को ले सकते हो, जेमी स्मिथ नहीं एलेक्स करे, तीन ही तो चॉइस आपके पास है। तो मेरे हिसाब से आप जेमी स्मिथ के साथ जा सकते हो जो थोड़ा सा नीचे खेल रहा है। बस ध्यान ही रखना, अगर मैच पूरे पचास ओवर का होता है तो ही आपने जेमी स्मिथ के साथ जाना है। अगर मैच हो रहा है बीस ओवर का, मैच हो रहा है पच्चीस ओवर का, मैच हो रहा है तीस ओवर का, तो आप जेमी स्मिथ को टीम से बाहर कर देना, क्योंकि मैंने आपको कहा है मैच में बारिश हल्की फुल्की खलल डाल सकती है, तो अपने लिए देख के चलना है, क्योंकि अगर जितना छोटा मैच हो जाएगा जेमी स्मिथ को बल्लेबाजी मिलने के चांस कम होंगे, क्योंकि जेमी स्मिथ ने नीचे कौन खेल रहा है, लियाम लिविंगस्टन खेल रहा है। जेमी स्मिथ से नीचे कौन खेल रहा है, जैकब बेथेल खेल रहा है। अगर मैच छोटा हो गया तो टीम क्या करेगी, जेमी स्मिथ को नीचे पटक देगी, लियाम को ऊपर लेके आएगी, बेथेल को ऊपर लेके आएगी। क्यों? क्योंकि लियाम और बेथेल अच्छी खासी पावर हिटिंग कर सकते हैं कंपेयर में जेमी के। तो ये चीज हमने जरूर देख के चलनी है कि ये मैच क्या पूरे पचास ओवर का हो रहा है या बारिश के चलते बीस ओवर का या तीस ओवर का, उस बेस पे फैंटेसी टीम में जेमी स्मिथ को लेना नहीं लेना अपन ने डिसाइड करना है, ठीक है। लियाम की बात करें तो टी ट्वेंटी फॉर्मेट में तो इसने जबरदस्त परफॉर्म भी किया था, टी ट्वेंटी फॉर्मेट का नंबर वन ऑलराउंडर भी बन गया, लेकिन वनडे फॉर्मेट में वो कमाल नहीं दिखा पा रहा जो इसने टी ट्वेंटी मैचेस में किया था। और वनडे फॉर्मेट में अब इसके गेंदबाजी करने के चांस मेरे को कम लग रहे हैं, क्योंकि इस वक्त इंग्लैंड टीम का कप्तान हैरी ब्रुक जो है उसका भरोसा गेंदबाजी में आ चुका है। किस पे? बेथेल पे। बेथेल ऑर्थोडॉक्स स्पिन गेंदबाज, ऑस्ट्रेलिया टीम में बहुत सारे राइट हैंड बल्लेबाज हैं, तो बड़े आराम से बेथेल को ज्यादा यूज करा है लियाम के कंपैरिजन में। फिर आप देख रहे हो कि Will Jacks को भी ये लोग दो तीन और गेंदबाजी करवाई देते हैं, तो इनकी टीम के पास ऑलरेडी प्रॉपर चार गेंदबाज होते हैं, चार को चार दस से मल्टीप्लाई करोगे चालीस ओवर, अब बचे दस ओवर, दस में से अगर पांच ओवर आपका बेथेल डाल गया तो दो ओवर लियाम को मिल गए और दो ओवर Will Jacks को मिल गया, फिर तीसरा ओवर लियाम Will Jacks, वो डिपेंड इस बात पर कर रहा है कौन सा खिलाड़ी अच्छी गेंदबाजी करवा रहा है। तो ये चीज ध्यान आपको रखनी चाहिए, ठीक है। अगर ऑस्ट्रेलिया टीम में आ, बहुत सारे लेफ्ट हैंड बल्लेबाज हैं तो हो सकता है बेथेल को गेंदबाजी कम मिले, इससे ज्यादा मिले, तो फिर उस केस में आप सोच सकते हो, ठीक है।
बॉलिंग चार्ट आप वीडियो को पोस्ट करके देख लो, ऑस्ट्रेलिया टीम के कप्तान कब कैसे कौन से गेंदबाजों को इस्तेमाल कर रहे हैं। गेंदबाजी कंपैरिजन में आपको दे देता हूं, मिचेल स्टार्क ने पिछले 10 वनडे मैच में 18 बल्लेबाज आउट किए हैं और इंग्लैंड इनको अच्छी खासी पसंद है। 23 मैच में बंदे ने इंग्लैंड टीम के 41 बल्लेबाजों को आउट कर दिया। हेजलवुड की बात करें पिछले 10 मैच में 17 और पिछले 15 मैच में इंग्लैंड टीम के 21 बल्लेबाजों को आउट किया, ठीक है। हार्डी की बात करें पिछले 6 मैच में 5 और 2 मैच में 2 इंग्लैंड के बल्लेबाजों को आउट कर लिया, ठीक है। तो ये एरोन हार्डी हो गया। एक सिंगल पेज पे आपको एक साथ तीन गेंदबाज को कंपैरिजन करके मैंने आपको दिया। एरोन हार्डी ऑलराउंडर है, जो बल्लेबाज ऑलराउंडर हुआ करता था, ठीक ठाक गेंदबाज से करता था। ऑस्ट्रेलिया टीम इनको गेंदबाज में ज्यादा मौका दे रही है, बल्लेबाज से कम करा रही है। जोश मिचेल स्टार्क के स्टैट देख के मेरे को इन दोनों पे कोई भी डाउट किसी तरह का है नहीं। एडम ज़ैम्पा पिछले 10 मैच में 15 और इंग्लैंड टीम के सामने 14 मैच में 30 विकेट, इंग्लैंड के सामने 14 मैच में 30 विकेट, ठीक है। मैक्सवेल पिछले 10 मैच में 8, इंग्लैंड से 25 में 17 और आप जानते हो मैक्सवेल बल्लेबाज धुआंधार है, थोड़ी सी देर में मैच का पासा पलट सकता है। पिछले मैच में आप देखो आया, छक्का मारा, फिर राशिद के सामने फिर से ट्राई किया, ठीक है भाई गेंद बाउंड्री के पार नहीं जा पाई, स्क्वायर बाउंड्री थोड़ी सी बड़ी थी, आउट हो गया, लेकिन खेलने का स्टाइल बंदे का ऐसा ही है। तो अगर आप इसे फैंटेसी टीम में बाहर रख के चलते हो तो बहुत बड़ा रिस्क आपने लिया है। पिछले मैच में बहुत सारे भाई मैक्सवेल को फैंटेसी टीम से बाहर रख के चले गए, लेकिन जानते हो बल्लेबाजी में चलो खास नहीं किया, लेकिन गेंदबाजी में दो बल्लेबाजों को आउट कर गया। फिर मैक्सवेल तो यार फील्डर इतना जबरदस्त है, ये ऐसे पोजीशन पे फील्ड करता है जहां पे कैच आने के चांस काफी ज्यादा हो, तो बल्ले से नहीं चले, गेंद से नहीं चले, फील्ड में फैंटेसी पॉइंट दे सकता है। मैक्सवेल तो फैंटेसी टीम में कप्तान वाइस कप्तान होना चाहिए, मैं नहीं जानता क्यों लोग ऐसे खिलाड़ी को फैंटेसी टीम से बाहर रखते हैं। मैथ्यू शॉर्ट की बात करें पिछले छह मैच में एक विकेट, इंग्लैंड से दो में एक, मैक्सवेल के आने के चलते मैथ्यू शॉर्ट को गेंदबाजी में मौका कम मिल रहा है। अब मैथ्यू शॉर्ट की बल्लेबाजी आ गई। देखो ये स्पेशल चीज है जो आपको ध्यान रखनी चाहिए। हुआ क्या था, पहला मैच मैथ्यू शॉर्ट को बल्लेबाजी नीचे कराई गई, इनकी बल्लेबाजी आई नहीं। दूसरे मैच में न्यूज निकल के आया कि मैथ्यू शॉर्ट भाई ओपन करेगा, बल्लेबाजी आ गई, उनतीस रन मार दिए। तो इसी तरह तीसरे वनडे मैच के लिए आपको तैयार रहना है कि मैथ्यू शॉर्ट की बल्लेबाजी पोजीशन क्या है। अगर वापस से ऊपर है तो सोच सकते हैं, नीचे है तो अवॉइड कर सकते हैं, क्योंकि नीचे बल्लेबाजी होगी, गेंदबाजी मैक्सवेल के आने के बाद मिल नहीं रही है और बल्लेबाजी मिलने के चांस और खत्म हो जाएंगे, तो फैंटेसी पॉइंट स्कोर करना लगभग नामुमकिन हो जाएगा मैथ्यू शॉर्ट के लिए। तो ये चीज ध्यान रखना। और बल्लेबाजी की बात करूं तो Matthew Short back of length गेंद पे स्क्वायर ऑफ द विकेट तो अच्छा लगा है, लेकिन सामने जब भी इनको शॉट मारने के लिए बोला गया इनको दिक्कत हुई है। और मैथ्यू पॉट ने पिछले मैच में जबरदस्त तरीके से सेट किया, उनतीस रन पे आउट किया था, ठीक है। तो मेरे को लगता है मैथ्यू शॉर्ट एक ऐसा प्लेयर है जो मार सकता है पावर प्ले में 40 रन 50 रन, लेकिन जो स्टार्ट मिल गया उसको बड़ी पारी में कन्वर्ट करने में उतना सक्षम नहीं है जितना ट्रेविस हेड आपका करता है। और ट्रेविस हेड को आंख बंद करके लोगे, दोनों ही मैच में अच्छा परफॉर्म किया। सवाल ये है ट्रेविस हेड को क्या फैंटेसी टीम में कप्तान बना सकते हैं? तो मेरे हिसाब से भाई आज इस मैच में ट्रेविस हेड को फैंटेसी टीम में कप्तान मत करना। इसके पीछे मैं रीजन बता रहा हूं। रीजन क्या है कि ट्रेविस हेड ने पहले मैच में एक सौ चौवन नोट आउट किया, दूसरे में उनतीस किया। बैटिंग दोनों मैच में अच्छी की है, लेकिन डिफरेंस क्या था, वेन्यू का डिफरेंस था। पहला मैच नोटिंघम में था जब बाउंड्रीज बड़ी छोटी थी, स्क्वायर बाउंड्रीज भी आपकी छोटी थी, तो आपकी गेंद बड़ी इसी बाउंड्री के बाहर जा रही थी। दूसरे मैच में क्या हुआ, स्क्वायर बाउंड्री बड़ी थी, ट्रेविस हेड ने शॉट तो अच्छा खेला लेकिन डीप में फील्डर तैनात था डीप स्क्वायर लेग पे और उसने इसका कैच लपक लिया। ये तीसरा मैच चेस्टरली, चेस्टरली स्ट्रीट में है, वहां भी स्क्वायर बाउंड्रीज बड़ी है, तो इंग्लैंड की टीम इनको फिर से उसी जाल में फंसा सकती है, ठीक है, कि भाई डीप स्क्वायर लेग पे फील्डर रखेंगे, इनको बोलेंगे भाई बड़ा शॉट मार, एक बार नहीं मारेगा, दो बार नहीं मारेगा, तीसरी बार तो मारेगा, कैच से फील्डर के हाथ में जा सकती है। तो जब जब किसी वेन्यू में स्क्वायर बाउंड्रीज बड़ी हो तो मेरे हिसाब से वहां पे आपको ट्रेविस हेड को फैंटेसी टीम में कप्तान वाइस कप्तान करने से बचना चाहिए। हालांकि ट्रेविस हेड सामने की ओर खूब सारा रन बटोर सकता है, वो सबको डिपेंड करेगा क्या इस मैच में इंग्लैंड के गेंदबाज आगे गेंदबाजी करवाएंगे, ठीक है। तो इसलिए मैं इस मैच में ट्रेविस हेड को टीम में लूंगा, लेकिन कप्तान नहीं बना रहा हूं, मैंने रीजन आपको साफ बता दिया। मिचेल मार्श की बात करें तो देखो आपके पास चॉइस क्या है, मिचेल मार्श है, स्टीवन स्मिथ है, मार्नस लबुशेन है, तीन खिलाड़ी हैं, इन तीन में से किसी एक को टीम में लेना है। स्टीवन स्मिथ की बात करूं तो पिछले मैच में जिस वक्त ये आउट हुआ उस वक्त रिकी पोंटिंग कुछ बात कर रहा था स्टीवन स्मिथ की वीकनेस के ऊपर, और जब ये आउट हुआ तो यही बात सुनने को मिली कि जो वीकनेस की बात रिकी पोंटिंग कर रहा था उसी स्पोर्ट के अंदर इंग्लैंड टीम ने गेंदबाजी किया। अगर इंग्लैंड टीम के पास ये प्लान है कि स्टीवन स्मिथ की ये वीकनेस है तो वापस से मेरे को लगता है स्टीवन स्मिथ को जल्दी लपेट लेंगे। अब मार्नस लबुशेन बचा, मिचेल मार्श बचा। लबुशेन ने पहले मैच में गेंदबाजी करके तीन बल्लेबाज आउट कर लिए थे, दूसरे मैच में फंस गया था। अगर मैं मार, मार्नस लबुशेन मिचेल मार्श का कंपैरिजन करूं तो मिचेल मार्श का पलड़ा थोड़ा भारी है कंपैरिजन में लबुशेन के, क्योंकि लबुशेन जो है वो हाफ सेंचुरी ज्यादा स्कोर करता है लेकिन सेंचुरी स्कोर नहीं करता। मिचेल मार्श ऐसा है जिसने 50 कर लिया, 50 के बाद कब 90 पे पहुंच जाएगा आपको पता नहीं चलेगा। तो ये चीज है, यानी ये समझो मिचेल मार्श अपने मैक्सिमम रन बाउंड्री में स्कोर करता है और लबुशेन सिंगल डबल स्कोर करता है, ठीक है। तो इन तीन में कोई एक चूज करना है, मैं टॉस से पहले मिचेल मार्श को चूज करके चल रहा हूं। एलेक्स कैरी जबरदस्त बल्लेबाजी की है, पहले मैच में मौका नहीं मिला, वही कीपर बल्लेबाज की चॉइस है। मल्टीपल टीम क्रिएट की है तो एक टीम में कैरी हो गया, एक टीम में सोल्ट हो गया और एक टीम में आपका जेमी स्मिथ हो गया। और सोल्ट को फैंटेसी टीम में फिर से रिपीट कर रहा हूं, ड्रॉप करने का रिस्क मत लेना, स्पेशली स्मॉल लीग में। अगर इंग्लैंड टीम चेस करे, पहले बल्लेबाजी करती है तो आप फैंटेसी टीम में बाहर कर सकते हो, ठीक है। और Will Jacks को टीम में जरूर ट्राई करना अगर इंग्लैंड टीम पहले बल्लेबाजी करती है तो।
गेंदबाजों की बात करें, पोर्ट के पिछले छह मैच में पांच है, दो मैच में ऑस्ट्रेलिया के तीन और वेन्यू पे विकेट नहीं मिला एकमात्र मैच में। ओली स्टोन के नौ मैच में नौ है, ऑस्ट्रेलिया से तीन मैच में पांच है। कारसे के पिछले दस मैच में नौ है, ऑस्ट्रेलिया से दो मैच में तीन है और वेन्यू पे एक मैच में एक विकेट है। राशिद की बात करें तो पिछले दस मैच में सत्रह है और अट्ठाईस मैच में यहाँ पे थोड़ा मिस्टेकन है भाई, वो मैं आपको टेलीग्राम में बता दूंगा। वेन्यू पे पांच मैच में पांच है। बेथेल की बात करें दो मैच में तीन, ऑस्ट्रेलिया से दो मैच में तीन। लियाम के पिछले दस मैच में आठ है, ऑस्ट्रेलिया से तीन मैच में दो है और वेन्यू पे दो मैच में दो है। जोफ्रा आर्चर की बात करोगे, Will Jacks की बात करोगे तो Will Jacks के नौ मैच में चार हैं। जब तक भाई लियाम गेंद टीम के अंदर है, जब तक आपका बेथेल टीम के अंदर है, तो मेरे को लगता है गेंदबाजी करने का मौका Will Jacks को कम मिलेगा। जोफ्रा की बात करें दस मैच में बाईस विकेट, ऑस्ट्रेलिया से छह में दस और वेन्यू पे एक मैच में एक। जोफ्रा आर्चर इस मैच में खेलता है तो कारसे के प्लेस पर आप जोफ्रा आर्चर को अपनी फैंटेसी टीम में सेट कर सकते हो, क्योंकि जोफ्रा आर्चर कहीं ज्यादा बेहतर मेरे को विकेट टेकिंग गेंदबाज लगता है कारसे के कंपैरिजन में। कारसे से एडवांटेज ये है कि टीम उनको थोड़ा बैटिंग में ऊपर खिला रहा है, जहां वो बीस पच्चीस रन बल्ले के साथ हमेशा उसमें रहता है कि भाई ये मार सकता है, ठीक है। तो बाकी मेरी फाइनल फैंटेसी टीम आप लोग अब देख सकते हो। मैं एक चीज क्लियर कर दूं, इस वीडियो के अंदर मैंने आपको इन डिटेल समझाया कौन सा प्लेयर कब कैसे क्यों परफॉर्म कर सकता है, तो आप लोग अपनी रिक्वायरमेंट के मुताबिक चाहो तो अपनी फैंटेसी टीम में खुद से चेंजेस भी कर सकते हो, ठीक है। तो भाई देखो, मेरी फैंटेसी टीम में विकेट कीपर बल्लेबाज जैमी स्मिथ है, ऑप्शन तीनों आपके खुले हैं, फिल है, फिल शॉर्ट है, एलेक्स कैरी है, ठीक है। अगर पिच से इनिशियल फेज में तेज गेंदबाजों को मदद है जिसके हाई चांस है मिलेगी भी ओवरकास्ट कंडीशन के चलते, तो सॉल्ट के प्लेस में स्मिथ मेरे हिसाब से बेस्ट चॉइस आपके लिए हो सकते हैं। बैटिंग में ट्रेविस हेड हो गया, मिचेल मार्श हो गया, बेन डकेट हो गया, तो मेरे हिसाब से बेन डकेट ट्रेविस हेड लगभग कंफर्म है। फाइट रहेगी Mitchell Marsh, Steven Smith, Marnus Labuschagne के बीच। मैं फिलहाल टॉस से पहले प्रेफरेंस दे रहा हूं मिचेल मार्श को, ध्यान ही रखना मिचेल मार्श की सबसे बड़ी वीकनेस क्या है। सबसे बड़ी वीकनेस है कि स्पिन गेंदबाजों के सामने ज्यादा खुल के स्कोर कर नहीं पाता, ठीक है। स्पिन गेंदबाजों के सामने स्वीप रिवर्स स्वीप करने का ट्राई करता है, वहां पे लेग बिफोर विकेट आउट होता है। पिछले मैच में ऐसा ही कुछ हुआ था। तो अगर इस मैच के अंदर ऑस्ट्रेलिया टीम की ओपनिंग पार्टनरशिप जल्दी गई तो मिचेल मार्श को पावर प्ले बल्लेबाजी मिल जाएगी और पावर प्ले बल्लेबाजी करके कभी पच्चीस तीस रन मार देगा, आपको पता भी नहीं चलेगा। अगर आप इस मैच में ट्रेविस को कप्तान, मैथ्यू शॉर्ट को वाइस कप्तान कर रहे हैं, तो मेरे हिसाब से मिचेल मार्श को फैंटेसी टीम में आपने नहीं लेना चाहिए, क्योंकि ट्रेविस हेड मैथ्यू शॉर्ट ने परफॉर्म कर दिया तो मिचेल मार्श के परफॉर्मेंस करने के चांस मेरे को लगता है कम हो जाएंगे, ठीक है। इसके बाद आ जाओ ऑलराउंडर में, मैक्सवेल मेरे पास है, बेथेल मेरे पास है, मेरे हिसाब से दोनों आप भी इस मैच में लेके चलोगे, दोनों ही काफी जबरदस्त प्लेयर हैं। गेंदबाजी में Adam Zampa, Mitchell Starc, Hazlewood और इंग्लैंड की ओर से कारसे और पोर्ट है। अगर जोफ्रा खेल रहा है तो कारसे के प्लेस पे आप इस मैच में जोफ्रा आर्चर के साथ जा सकते हो। तो उससे पहले कप्तान मेरा बेथेल है, आपको सरप्राइज होगा मैंने बेथेल को क्यों कप्तान किया। देखो टी ट्वेंटी मैचेस में मैं आपको कह रहा हूं, बेथेल एक ऐसा प्लेयर है जो काफी इंपॉर्टेंट प्लेयर है, आने वाले दिनों में इंग्लैंड की टीम में बड़ा नाम बनेगा। तो पचास ओवर का मैच है, बल्लेबाजी इसको लगभग मिली जाती है, बल्लेबाजी करके कुछ भी नहीं तो बड़े आराम से तीस पैंतीस रन तो इसने मार देने हैं।
और ऑस्ट्रेलिया की टीम में बहुत सारे राइट हैंड बल्लेबाज, जैसा कि आप लोग अपनी स्क्रीन पे देख सकते हो, तो इन राइट हैंड बल्लेबाजों के सामने चार पांच और गेंदबाज भी मिल जानी है। जहां से एक विकेट मिल गया तो सबसे बेस्ट प्लेयर है जो आपको बड़े आराम से साठ सत्तर फैंटेसी पॉइंट की कंट्रीब्यूशन करके दे सकता है। तो इसलिए फैंटेसी टीम में कप्तान है, वाइस कप्तान बेन डकेट है जो कि इस वक्त दोनों ही मैच में अच्छा करके आ रहा है। चॉइस की बात करें, आपके पास जो है ट्रेविस हेड की चॉइस है। अगर आप ऑस्ट्रेलिया की टीम में देखें ऑलराउंडर में मैक्सवेल है, Maxwell, Travis Head, Ben Duckett, Bethell, ये चॉइस आपके पास है जिनके साथ आप इस मैच में जा सकते हो। विकल्प की बात करें तो अगर आप अपनी फैंटेसी टीम में सैम्पा बाहर कर रहे हैं तो आदिल राशिद ले सकते हैं, क्योंकि पिछले दोनों मैचेस में देखा गया दोनों ही टीम के जो स्पिन गेंदबाज हैं एक साथ एक मैच में अच्छा नहीं कर पाए। एडम ज़ैम्पा ने अच्छा किया तो राशिद नहीं कर पाया, राशिद ने अच्छा किया तो एडम ज़ैम्पा अच्छा नहीं कर पाया, ठीक है। तो ये आप कर सकते हो ज़ैम्पा के प्लेस पे आदिल राशिद, वो चॉइस आपकी है। तो टॉस से पहले भाई मेरे फैंटेसी टीम है, टॉस और फैंटेसी टीम में कोई भी चेंज होगा सारी फर्दर अपडेट अपने telegram channel में आगे चल के आपको शेयर कर दूंगा। ज्वाइन नहीं किया वेट किसका कर रहे हो, अभी जाओ ज्वाइन कर लो telegram channel का लिंक वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, और फ्री में ज्वाइन कर सकते हो। तो बस भाई आज के लिए इस वीडियो में इतना ही। आपको हर एक प्लेयर के बारे में डिटेल समझा दिया, कौन से प्लेयर को कब कैसे क्यों फैंटेसी टीम में लेना है। तो उम्मीद करता हूं आपको समझ आया और आप सही फैसला आप ले सकते हैं। तो भाई आप सबसे वापस एक बार फिर मुलाकात होगी किसी एक नए वीडियो के साथ। तब तक आप सारे भाई लोग अपना ध्यान रखो और अपना प्यार और सपोर्ट भी मेरे साथ बनाए रखो। मतलब वीडियो पसंद आए लाइक करना, यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब कर लेना। लाइक करोगे चैनल को सब्सक्राइब करोगे तो भाई आ, काफी अच्छा लगता है, मोटिवेशन मिलता है, जिसके चलते इस तरह के कंटेंट बनाने में मजा आता है, ठीक है। तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब। तो आप सबसे वापस एक बार फिर मुलाकात होगी, तब तक आप सारे भाई लोग अपना ध्यान रखो।